हेलो फ्रेंड स्वस्त रहो मस्त रहो गोग लगभग सभी घरों में पाई जाने वाली चीज है जिसके बारे में आयरवेट के महान रिची बागवट जी ने कहा है कि यह आपकी लगभग हर बीमारी का इलाज है आप गोगभ को दिन में एक बार खाते हैं तो इससे आप कई गंभीर बीमारी बिना महगी दवाओं के ठीक कर सकते हैं लेकिन समस्या यहां पर आती है कि मोस्ट आफ लोगों को यह मालूम ही नहीं होता है कि आपको गोगभ कब कैसे और कितना खाना चाहिए साथ ही गोगभ कि चीजों के साथ खाने से आपको फाइदा होता है और किन चीजों के साथ खाने से नुकसान होता है तो आप इस वीडियो को पूरा देखिए तो आपको सारी बाते क्लियर हो जाएंगे कि आपको यह किस तरीके से खाना चाहिए फ्रेंट्स यदि यह वीडियो आप पहली बा जो भी खाते हैं वह हमारे पेट में जाता है जहां भूजन का पाचन होता है और पचने के बाद खाने के जो न्यूट्रेंस होते हैं वह ब्लट के थ्रू आपकी बॉड़ी के डिफरेंट पार्ट में जाते हैं और आपके बॉड़ी में एनर्जी की रूप में कनवर्ट करते और बाकी का जो बचा हुआ पार्ट होता है भोजन का या हम बोले जो अपसिस्ट होता है जो मल के दोरा बाहर निकलता है वह आपके इंटेस्टाइन याने की आपकी आँटों में जाता है अब यह पचा हुआ जो फूड है किसी कारण आपकी आँटों में जमा हो जाता है और अपसिष्ट के रूप में आतों में जमा हो जाता है वह भी धीरे-धीरे खून के जरीये आपके सरीर के दूसरे हिस्सों पर जाता रहता है अब होता क्या है कि यह गंदगी आपके फेस पर पिंपल्स के रूप में दिखती है इसके साथ ही आपको एक्जिमा जैसी प्रॉब्लम होती है अक्सर आपने देखा होगा कि जिल लोगों को पेट की प्रॉब्लम होती है पेट खराब होने की या फिर कबजी की प्रॉब्लम होती है उनके फेस पर एक्ने बहुत जादा होती है उन्हें पिंपस बार बार और बहुत जादा होती है साथी जब यह गंदगी आपके बालों में जमा हो जाती है तो आपको हेर पॉल की प्रॉब्लम सुरू हो जाती है जब यह गंदगी आपकी किड्नी में जमा होती है तो किड्नी स्टॉन की प्रॉब्लम बन जाती है और तो और जब इस गंदिगी के कारण आपका blood जो है वह गागा होने लगता है तो आपको high blood pressure जैसी problem होने लगती है तो आपको ऐसा क्या करना चाहिए जिससे की ये सारी problem एक बार में ही जग से खत्म हो जाए तो इन सारी समस्याओं को एक बार में ही एक साथ खत्म करने के लिए गुल खाना आपके लिए सबसे बेतर option है तो आपको यह जानना चाहिए कि आप गुल के समय और कितना खाए तो आपको सुबह के समय खाली पेट गुल का एक तुकड़ा खाना है मीडियम साइस का बहुत जादा गुल नहीं खाना है मीडियम साइस का एक तुकड़ा खाईए और उपर से आप गुनगुना पानी पीजिए तो इससे आपकी जो कबज की प्रॉब्म है वह जग से खत्म हो जाएगी आपका डाइजेशन मजबूत होगा साथ ही पेट की लगभख सभी प्रॉब्म को गुल ठीक करता है इस तरीके से गुल का सेबन करने से ना सिर्फ इसकिन, हेयर फॉल बलकि सरीर की 80 प्रतिशत बिमारियां भी जग से ठीक हो जाती है लेकिन आपको यहाँ पर यह समझना भी जरूरी है कि आपको किस तरह का गुल खाना चाहिए क्योंकि बहुत से लोगों को यह सिकायत होती है कि गुल खाने से हमें सर्दी हो गई, जुकाम हो गया, गला बैढ़ गया या गुल खाने से हमारा पेट खराब हो गया तो यह सारी चीज़े डिपेंड करती हैं गुल के ऊपर अपने अक्सर मारकेट में हलके पीले रंग से लेकर गहरे भूरे रंग का गुल देखा होगा हलके पीले रंग का गुल नया होता है, जो आपको नुकसान करता है आपको पेट खराब होने की प्रॉब्लम होती है या सरदी जुकाम की प्रॉब्लम भी हो सकती है वही गुल जितना पुराना होता है उतना उसका रंग गहरा होता जाता है और उसके फायदे भी आपको जादा मिलते हैं इसको जो निट्रिंस होते हैं वह भी बग जाते हैं इस गुल को खाने से आपको सरदी जुकाम या कफ की प्रॉबलम नहीं होती है बलकि यदि आपको सरदी जुकाम की प्रॉबलम है तो आपको पुराना गुल खाना चाहिए य और किसी भी उम्र में खा सकते हैं यहां तक कि जो छोटे बच्चे होते हैं उन्हें भी गुल का सेबन कराया जा सकता है बस यदि आप रेगुरल बेसिस पर खाते हैं तो आपको बहुत ज़ादा गुल का सेबन नहीं करना चाहिए गुल खाने का सबसे बहतर मौसम होता है सरदियों का मौसम इस मौसम में गुल का सेबन अमरत की समान होता है यह आपके बॉड़ी टेंपरेचर को मेंटेन करता है और सरदियों में होने वाली अधिकांस प्रॉब्लम को भी ठीक करता है यह गर्म प्रकृति का होता है इसलिए गर्मियों में इसका ज़्यादा सेवन नहीं करना चाहिए ज़्यादा सेवन करने से नाक से खून आने की समस्या हो सकती है आपके सरीर में गरμी बख सकती है और आपको गर्मी और में होने वाली प्रॉब्लम ज़्यादा हो सकती है जो सुगर पेसेंट होते हैं उन्हें भी गुड जादा नहीं खाना चाहिए नहीं तो उनका सुगर लेवल बख सकता है जिनने अलसरेटिब कोलाइटिस की प्रॉब्लम होती है उन्हें गुल का सेवन नहीं करना चाहिए जिनके सरीर में सूजन होती है उन्हें भी गुल खाना अच्छा नहीं होता है इससे उनकी सूजन और भी जादा बढ़ सकती है वैसे तो सभी तरह की चीज़ों के साथ गुल का सेवन किया जा सकता है लेकिर मूली के साथ गुल का सेवन आपको बिलकुल भी नहीं करना चाहिए क्योंकि इससे आपको स्किन डिसीज हो सकते हैं यहां तक कि आपको सफेद दाकी प्रॉब्लम भी हो सकती है तो मूली के साथ आपको गुल का सेवन नहीं करना चाहिए इसके अलाबा दूद के साथ भी गुल खाने से आपको परहेच करना चाहिए बहुत से ऐसे लोग होते हैं जो दूद के साथ गुल का सेवन करते हैं तो ऐसा नहीं करना चाहिए यह आपकी body में side effect कर सकता है जिससे आपको skin problem हो सकती है आपके digestive system में problem हो सकती है तो यह सारी समस्याइं आपको हो सकती है तो friends यह थी एक छोटी सी जानकारी उमेद करती हो आपको पसंद आई होगी यदि यह जानकारी आपको पसंद आई है तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिए आपके एक लाइक से मुझे मिलता है inspiration आपके लिए बहतर वीडियो बनाने का साथ ही आप इस वीडियो को share कीजिए ताकि और लोगों को यह जानकारी पहुँचे